नमस्कार, आप सभी कैसे हैं? आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। हम अर्थशास्त्र का क्षेत्र पढ़ रहे थे, ये सेकंड चैप्टर है। पिछली वीडियो में हमने बात किया था अर्थशास्त्र की विषय सामग्री के बारे में, यानी सब्जेक्ट मैटर ऑफ Economics. इस वीडियो में हम बात करेंगे अर्थशास्त्र की प्रकृति क्या है, नेचर ऑफ Economics. क्या अर्थशास्त्र एक विज्ञान है? अगर विज्ञान है तो कौन सा विज्ञान है? क्या अर्थशास्त्र एक वास्तविक विज्ञान है या अर्थशास्त्र एक आदर्श विज्ञान है? उसके बाद हम स्टडी करते हैं कि अर्थशास्त्र क्या एक कला है। उसके बाद हम स्टडी करते हैं क्या अर्थशास्त्र विज्ञान और कला दोनों हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या अर्थशास्त्र विज्ञान है। तो इसको समझने से पहले आइए हम समझते हैं विज्ञान क्या होता है, यानी मीनिंग ऑफ Science. समझिएगा, विज्ञान किसी भी विषय के क्रमबद्ध ज्ञान को कहा जाता है। किसी भी विषय में, किसी भी सब्जेक्ट में आप अगर क्रमबद्ध स्टडी कर रहे हैं ना, उसको ही विज्ञान कहा जाता है, यानी विशेष ज्ञान उसका ले रहे हैं आप। ये बात समझ में आपको आ गई। अब देखिए, एक पॉइंकेयर हुए हैं, अर्थशास्त्री हुए हैं, उन्होंने डेफिनेशन दी है, बहुत ही अच्छी डेफिनेशन दी है। इसको समझेंगे ना तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि आखिर विज्ञान होता क्या है। देखिए, विज्ञान तथ्यों द्वारा निर्मित होता है, ये बात लिखी हुई है। विज्ञान में तथ्य होते हैं, कुछ क्या होते हैं, कुछ लॉजिक होता है, कुछ डेटा होता है, उसमें दिया होता है कि ऐसे ऐसी चीज़ें होती है तब ऐसा होगा। आप जानते हैं विज्ञान कॉज एंड इफेक्ट पे काम करता है, कारण और परिणाम पर। इसका कारण क्या है और इसका परिणाम ये होता है, इस पे Science चलता है। जिस प्रकार की एक मकान ईंटों द्वारा निर्मित होता है, आप एक मकान देखिए, एक मकान में मुख्यतः ईंटें ही लगी होती है, इसलिए बोला जाता है मकान ईंटों का बना हुआ है। हालांकि सीमेंट वगैरह, बालू वगैरह सब कुछ लगता है, लेकिन बोलते हैं मकान ईंटों का बना हुआ है, कंक्रीट का बना हुआ है, ब्रिक्स का बना हुआ है। जिस प्रकार कि एक मकान ईंटों द्वारा निर्मित है, परंतु तथ्यों का एकत्रित करना मात्र उसी प्रकार से विज्ञान नहीं है जिस प्रकार से ईंटों का ढेर मकान नहीं है। यानी कि बोला है तथ्यों को आपने एकत्रित कर लिया, ढेर लगा लिया, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि ये विज्ञान हो गया। उसका क्रमबद्ध अध्ययन, क्रमबद्ध किया आपने, एक के बाद दूसरा क्या पढ़ना है, फिर तीसरे क्या स्टडी करना है, फिर उसके बाद क्या करना है, ऐसे जब क्रमबद्ध स्टडी करते हैं उसी को विज्ञान बोलते हैं। ठीक उसी प्रकार से अगर आपने ईंटों का ढेर लगा लिया तो क्या उसको मकान बोलोगे? नहीं, वो मकान कहाँ से हो गया, वो तो ढेर हो गया। लेकिन जब हम ईंटों को सिस्टमेटिक तरीके से ज्वाइंट कर देते हैं, ठीक है, दीवारें उठा देते हैं, ठीक, किचन की दीवारें बना देते हैं और रूम की दीवारें बना देते हैं, तो और छत डाल देते हैं, रूफ डाल देते हैं, तो क्या बन जाता है, वो घर बन जाता है, मकान बन जाता है। अब हम समझते हैं पॉइंट केयर की में, पॉइंट केयर जो है, इनने, इन्होंने जो ये परिभाषा दी, इसमें चार सबसे मुख्य तथ्य अच्छे हैं जिनको आप पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे कि विज्ञान में इनका अध्ययन किया जाता है। फिर हम देखेंगे क्या ये चारों तथ्य अर्थशास्त्र में हैं, अगर हैं तो अर्थशास्त्र एक विज्ञान होगा। ठीक है, आइए समझते हैं। अर्थशास्त्र की इस परिभाषा के अनुसार, सॉरी, विज्ञान की इस परिभाषा के अनुसार विज्ञान में चार सबसे महत्वपूर्ण तथ्य हैं। कौन से? सबसे पहले तथ्यों को एकत्रित करना, यानी ऑब्जर्वेशन करना, ऑब्जर्व करना।
जब न्यूटन ने देखा ना सेब को गिरते हुए, तो उन्होंने ऑब्जर्व किया। सबसे पहले तो ऑब्जर्वेशन ही करोगे ना भैया, उससे पहले तो कुछ नहीं कर सकते हैं, ऑब्जर्व करोगे। उसके बाद क्या होता है, तथ्यों को मापने का प्रयत्न करना यानी मेजरमेंट करना। उसके बाद तो मेजर किया होगा ना न्यूटन ने, नापने का प्रयास किया होगा, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, अच्छा नापने का प्रयास किया होगा, ठीक है। उसके बाद क्या, क्रमबद्ध अध्ययन करना यानी सिस्टमेटिक स्टडी किया, या फिर इसको पहले भी कर सकते हैं और मेजरमेंट बाद में कर सकते हैं, ठीक है, आगे पीछे हो सकता है। सिस्टमेटिक अध्ययन किया, आखिर ये ऐसा क्यों हुआ, ठीक है, तो कारण निकालने का, ऐसा कारण क्या है इसका, ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। और लास्ट में क्या करते हैं, नियमों की सार्वभौमिकता का सत्यापन यानी कि जांचते हैं, वेरिफिकेशन करते हैं, क्या ये सार्वभौमिक है। सार्वभौमिक का मतलब होता है जो यहाँ हो रहा है वो ऑस्ट्रेलिया में भी हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो इंडिया के बाहर हो रहा है कि नहीं हो रहा, अमेरिका में ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा, हर जगह ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसे कि न्यूटन ने गिरते हुए सेब को देखा तो वो नीचे आ रहा है। अब सेब को गिरते हुए या कोई भी चीज़ को उन्होंने वहां पर गिरा के देखा होगा, ऊपर फेंका वो नीचे आ गई। फिर वो वेरिफिकेशन करने के लिए कि भाई साहब ये ऐसा यहीं हो रहा है कि और भी कहीं होगा। मान लीजिए वो इंडिया आते, इंडिया में भी कोई चीज़ ऐसे उछालते और उछालते और नीचे फिर से वो गिर जाती, तो वो क्या कहते हैं, सार्वभौमिक रूप से ये कह सकते थे कि गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है और ये धरती पर हर जगह लगता है, अन्य बातें समान रहने पर। इसका मतलब ये है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अर्थशास्त्र, सॉरी, ये जो गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है वो पृथ्वी पे लग रहा हो तो हर जगह लगता हो। हम पृथ्वी एक बहुत छोटा सा प्लेनेट है, इसके बाहर पूरा यूनिवर्स है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हर जगह लगता हो। इसीलिए गुरुत्वाकर्षण को जो बल लगा था, बल लगता है गुरुत्वाकर्षण, इसको न्यूटन ने एब्सोल्यूट बोल दिया था। एब्सोल्यूट का मतलब बेसिकली ये हुआ कि पृथ्वी पर लग रहा है यानी हर जगह ये इतने लगता है, ठीक है। लेकिन अंतरिक्ष में जाते ही लोग तैरने लगते हैं, ये आज की साइंस प्रूव कर रही है, आप समझ पा रहे हैं। तब बड़ा झटका इनकी लॉ को लगा जब आइंस्टीन ने प्रूव कर दिया कि बाहर जो है अलग तरीके का गुरुत्वाकर्षण है, मतलब अलग तरीके का वहां बहुत कम लगता है और यहाँ पर, यहाँ पर बहुत ज़्यादा लगता है, इसलिए पृथ्वी पर क्या होता है, बहुत कोई भी चीज़ ऊपर फेंकते हैं तो नीचे आ जाती है। आई होप आप समझ रहे होंगे। तो इसको वेरिफिकेशन बोलते हैं। अब आगे हम पॉइंट देखते हैं कि भाई साहब कुछ अर्थशास्त्र के साइंस मानने के पक्ष में खड़े होंगे ना, नहीं नहीं भाई साहब विज्ञान है, अर्थशास्त्र विज्ञान है। और मैं भी बताऊं, मेरा भी मानना है कि अर्थशास्त्र विज्ञान है, विज्ञान ही नहीं कला, और ये दोनों चीज़ें हैं। कैसे, हम आपको प्रूफ करके बताएंगे। सबसे पहले भाई साहब लोग खड़े हुए हैं और कहा, क्या कहा कि विज्ञान के पक्ष में मैं तर्क देता हूं, यानी arguments for being a science, science होने के पक्ष में तर्क अर्थशास्त्र के, ठीक है। क्या कहा, कहा वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग, use of सिस्टमेटिक मेथड्स, आप ये बोल सकते हैं यूज ऑफ सिस्टमेटिक मेथड, या इसकी जगह पे बोल सकते हैं साइंटिफिक मेथड। यहाँ पर एस है, एस की जगह साइंटिफिक होगा, साइंटिफिक मेथड, वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है भाई साहब। कैसे? ठीक जैसे साइंस में नियम जो होते हैं वो बहुत सही होते हैं, वैसे ही अर्थशास्त्र के नियम भी कुछ वैज्ञानिक तरीकों रीतियों से बनाए जाते हैं, ऐसे नहीं बनाए जाते हवा हवाई बोल दिया। मुझे बताइए, मांग का नियम है, कोई भी माई का लाल हो इसको तोड़ के दिखा दे। सेब मार्केट में सौ रुपये में मिल रहा है, आप रोज मार्केट में सब्जी वगैरह खरीदने जाते हैं, सेब का भाव पूछते हैं, एक दिन जाते हैं और सेब का भाव वो बिल्कुल अच्छा अच्छा सेब, वैसा ही भाव, वैसा ही सेब, ठीक है, उसका भाव गिर करके चालीस में आ गया। आप क्या करोगे? तुरंत भैया दो दो चार चार किलो खरीद के अपने घर ले आओगे और सबको खिलाओगे और बचा कर फ्रिज में भी लगा दोगे, दो तीन दिन चले। आपने ऐसा क्यों किया? खरीद लिया भाई। क्यों किया ऐसा? क्योंकि सस्ता हो गया। और यही मांग का नियम बोलता है कि जैसे ही किसी भी वस्तु की चीज़ के, चीज़ के दाम गिरते हैं, किसी भी वस्तु के दाम गिरते हैं, तुरंत उसकी मांग बढ़ जाती है। हुआ, इसको काट के दिखा दे कोई। हालांकि अन्य बातें अगर समान रहे तो अलग चीज़ में थोड़ा सा अप्लाई नहीं भी होता है। ऐसे तो साइंस भी अप्लाई नहीं होता है, आपको मालूम है फिजिक्स भी फेल हो जाती है, केमिस्ट्री भी फेल हो जाती है, सिर्फ मैथमेटिक्स ही ऐसा सब्जेक्ट है जो फेल नहीं होता, क्योंकि टू प्लस टू फोर ही होंगे, two plus two four point one या फाइव नहीं हो जाएगा। ऐसे एक दो और सब्जेक्ट हो सकते हैं, इसके अलावा सारे के सारे फेल हो जाते हैं, समझे? तो ये चीज़ हो गया। दूसरा है सिद्धांतों का निर्माण। तो जैसे साइंस में सिद्धांतों यानी प्रिंसिपल्स का क्रिएशन होता है, वैसे अर्थशास्त्र में भी सिद्धांतों का निर्माण किया जाता है। इसमें भी तथ्यों का पहले ऑब्जर्वेशन किया जाता है, फिर सिस्टमेटिक स्टडी की जाती है, मेजरमेंट उसको मापा जाता है, फिर वेरिफिकेशन किया जाता है, ठीक है। मांग का नियम यहाँ अप्लाई हुआ क्या? मुझे बताइए, क्या अमेरिका में अप्लाई नहीं होगा? वहाँ भी अप्लाई होगा भाई साहब, पाकिस्तान में भी अप्लाई होगा, यूएसए में भी अप्लाई होगा, ठीक है, यूएई में भी अप्लाई होगा, चाइना में भी अप्लाई होगा, कहाँ अप्लाई नहीं होगा? सब जगह होगा मांग और पूर्ति का नियम। तो आप कैसे कह सकते हैं ये साइंस नहीं है? आगे समझिए, उसके बाद क्या रहा, सिद्धांतों का निर्माण, मतलब इसमें भी सिद्धांत बनाए जाते हैं। जैसे कि विज्ञान कारण और परिणाम पर चलता है, इसका मतलब कॉज एंड इफेक्ट, इसका कारण क्या है और इसका इफेक्ट ये होगा, ठीक है, ठीक वैसे ही अर्थशास्त्र भी चलता है। तीसरा कारण विषय का क्रमबद्ध जो पक्ष है, इसमें पक्ष में जो बोला गया है वो बोला गया है विषय का क्रमबद्ध अध्ययन यानी सिस्टमेटिक स्टडी। मुझे बताइए, क्या अर्थशास्त्र में आप सिस्टमेटिक स्टडी नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं भैया। उपभोग के बारे में पढ़ते हैं, फिर उपभोग जब करेगा तो उसके लिए उत्पादन करना पड़ेगा। हाँ भैया चलो चलो उत्पादन करते हैं, क्योंकि उपभोग बढ़ रहा है, कंजम्पशन बढ़ रहा है, लोग पार्ले जी बहुत मांग रहे हैं। पार्ले जी का एग्जाम्पल बहुत देता हूँ, मुझे बहुत पसंद है। पार्ले जी मांग रहे हैं सब लोग, ठीक है चलो उत्पादन करते हैं। उत्पादन करने के बाद क्या करते हो? विनिमय करते हो, विनिमय करते, एक्सचेंज करते हो, फिर क्या करते हो? वितरण करते हो। और उसके बाद जब ये सब कर लेते हो तो लास्ट में आपको क्या मिलता है? राजस्व। ये पांच विभाग अर्थशास्त्र के हैं, बहुत बड़े, इसके विषय में हम बात कर चुके हैं, अलग अलग टॉपिक पर भी बात कर चुके हैं। सर्च करेंगे तो शायद मेरी वीडियो आपको पहले या दूसरे नंबर पे मिल जाएगी, वो देख सकते हैं। तो कैसे नहीं कह सकते आप कि सिस्टमिक सिस्टमेटिक स्टडी अर्थशास्त्र में नहीं होती? बिल्कुल होती है, जैसे कि साइंस वगैरह में होती है।
चौथा है सार्वभौमिक शक्तियों का प्रतिपादन यानी यूनिवर्सल ट्रुथ। आपको ये बताने की जरूरत ही नहीं, अभी मैंने बताया आपको, मांग का नियम अगर इंडिया में अप्लाई होता है तो वो चाइना में भी तो अप्लाई होगा, जबकि चाइना बहुत दूर है, सब जानते हैं। उसके बाद है मुद्रा का मापदंड यानी मेजरिंग रॉड ऑफ मनी। आपने देखा होगा जैसे भौतिक विज्ञान वगैरह है, इसमें फिजिकल बैलेंस को निश्चित करने, सत्यता को प्रकट करने के लिए क्या किया जाता है, बहुत सारे यूनिट्स का यूज़ किया जाता है, जैसे लेंथ मेजर, जैसे कैपेसिटी को मापने के लिए लीटर वगैरह यूज़ किया जाता है ना, ठीक उसी प्रकार से मुद्रा का यूज़ अर्थशास्त्र में किया जाता है। भला हो इस बात का, अर्थशास्त्र के पास मापने का एक साधन तो है, मुद्रा तो है, और सोशल साइंस जैसे कि आपका राजनीति विज्ञान हो गया, ठीक है, इन सब चीज़, इन, इन सब के पास तो नापने का मुद्रा के जैसा कोई साधन ही नहीं है, अर्थशास्त्र के पास है तो, ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे। उसके बाद है भविष्यवाणी की शक्ति। भविष्यवाणी की शक्ति आप जानते हैं, हरासी सीमांत का नियम भविष्यवाणी की शक्ति ही है। हरासी सीमांत का नियम क्या कहता है, आप जैसे जैसे कोई भी चीज़ बढ़ाते जाते हैं, कंज्यूम करते जाते हैं, आप रोटी खाते हैं, रोटी आप खाते जा रहे हैं, आपको उपयोगिता पहली रोटी से बहुत मिल रही, दूसरी रोटी से बहुत मिल रही, लेकिन जैसे पाँच छः खाते हैं आप क्या लगता है, अरे मन भर गया यार, हटाओ हटाओ, मन उबने लगता है। यानी कि जैसे जैसे आप कोई भी चीज़ खाते जाते हैं उसकी जो उससे मिलने वाली जो उपयोगिता है वो कम होती चली जाती है। मुझे बताइए, इंडिया का आदमी अगर ऐसा करेगा तो उसके ऊपर अप्लाई होगा, चाइना का आदमी ऐसा खाएगा तो उसके ऊपर अप्लाई नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो कैसे नहीं कह सकते हैं कि ये यूनिवर्सल है, तो बिल्कुल यूनिवर्सल है। अब हम बात करते हैं इसके विपक्ष में भी देने वाले हैं, भैया इसका विपक्ष भी तो सुन लो। तो विपक्ष जो हैं उसके जो तर्क हैं उसमें सबसे पहला जो तर्क है उसमें ये बोला गया है कि पहला जो विपक्ष में तर्क दिया गया है यानी arguments against being a science, ठीक है, Economics के बारे में ये बोल रहा है। अर्थशास्त्रों में मतभेद होने का तर्क। अब ये लोग बोलते हैं ना, कई सारे अर्थशास्त्री या फिर और भी लोग बोलते हैं कि अगर चलो हम मान लेते हैं साइंस है, साइंस है Economics, तो Economics के बीच में जो अर्थशास्त्री होते हैं इनके बीच में इतना मतभेद क्यों होता है बताइए मुझे। वो कहते हैं नहीं नहीं ये होना चाहिए, अर्थशास्त्र की परिभाषा ये है, वो बोलते हैं अर्थशास्त्र की परिभाषा ये है, साइंस में ऐसा नहीं होता। हाँ हम ऐसा मानते हैं, लेकिन अर्थशास्त्र इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है ना कि ये होना स्वाभाविक है, ठीक है, थोड़ा बहुत तो चलता ही है। उसके बाद विज्ञान जैसे निश्चित नियमों का प्रतिपादन न कर पाना, ऐसा ये बोलते हैं विज्ञान जैसा निश्चित प्रतिपादन नहीं कर पाता है। अर्थशास्त्र में मनुष्य के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, ये सबसे बड़ा कारण है कि निश्चित प्रतिपादित हम ना कर पाना। मुझे एक बात बताइए, अर्थशास्त्र में आप किसका अध्ययन करते हैं? मनुष्य जाति का, मनुष्य के व्यवहार का। उसके अंदर चेतना होती है, उसके अंदर विवेकशीलता होती है, विवेकशीलता नहीं भी होती है तभी वो प्रभावित करता है अप्रत्यक्ष रूप से समाज को, बाजार को, ठीक है।
लेकिन जो साइंस होता है उसमें जड़ जो होता है, जड़ पदार्थ का अध्ययन किया जाता है, जैसे कि एटम्स वगैरह का। क्या उसमें चेतना होती है? कहता है नहीं नहीं मुझे अब कुछ नहीं खाना। क्या उसमें ये चेतना होती है नहीं नहीं मुझे भूख लगी है, रोने लगता है? ऐसा नहीं होता उसमें। ऐसा केवल केवल मनुष्य में होता है। उसमें थोड़ी ना वो खरीदने कोई चीज़ चाहेगी या फिर आ, कोई चीज़ खाती जाएगी, law of diminishing marginal utility जड़ पदार्थ पे अप्लाई हो जाएगा, उसमें नहीं होता है। इसलिए उसके जो साइंस के जो तथ्य होते हैं और जो नियम होते हैं वो सार्वभौमिक होते हैं और लगभग अकाट्य होते हैं। हालांकि वो भी कर सकते हैं, हर जगह अप्लाई नहीं होते हैं। लेकिन अर्थशास्त्र में ऐसा इसलिए नहीं होता है क्योंकि हमारे वहाँ अर्थशास्त्र में एक व्यक्ति पर अध्ययन किया जाता है और जब व्यक्ति पर अध्ययन करोगे तो वो बहुत चालू किस्म का होता है, उसके अंदर चेतना होती है, विवेकशीलता होती है, क्या सही है क्या गलत वो अपने लिए जानता है, क्या भला करना है क्या बुरा कर, बुरा होता है हमारे लिए, सारे निर्णय लेता है। इसलिए ये थोड़ा सा ठीक तर्क है कि अर्थशास्त्र पूर्णतः विज्ञान नहीं बोल सकते हैं, लेकिन विज्ञान तो है, ऐसा तो मान के चलता था। आगे देखते हैं, आंकड़े परिवर्तनशील यानी कि चेंज इन डेटा, ऐसा होता है, कई बार होता है। और ऐसा एक कारण मैं सबसे बड़ा मानता हूँ कि कई सारे लोग क्या होते हैं, बायसनेस करते हैं, ठीक है, अनबायस्ड नहीं होते, यानी कि आंकड़ों का जो हेर फेर करते हैं ना वो मनुष्य ही होते हैं। और मैंने बताया ना, मनुष्य बहुत चालाक होता है, अपने पक्ष में सारी चीज़ें करना चाहता है, इसलिए ये चीज़ मानते हैं हम कि डेटा में चेंज हो जाता है। लेकिन अगर अच्छी तरीके से सिस्टमेटिक तरीके से तरीके से डेटा का कलेक्शन हो, स्टडी किया जाए तो ऐसा नहीं होगा, लगभग नहीं होगा, थोड़ा बहुत होगा, लेकिन उसमें कमी बहुत आ जाएगी। चौथा है मुद्रा का मानदंड शुद्ध ना होना। कई सारे लोग बोलते हैं भैया मुद्रा का मानदंड शुद्ध नहीं है, साइंस में जो यूज़ किए जाते हैं वो शुद्ध होते हैं, एक मीटर एक ही मीटर होता है, वो दस साल के बाद बदल नहीं जाएगा। लेकिन मुद्रा में ऐसा नहीं है, जो दस रुपये की आज चीज़ है दस साल के बाद वही हो सकता है सौ रुपये की हो जाए। लेकिन ये गलत नहीं है। मुझे एक बात बताइए, जो दस रुपये की आज दस रुपये की जो चीज़ है, हम मुद्रा का मानदंड उतना ही करने के लिए हम वही चीज़ आगे चल के हम दस को सौ मान लेंगे, कौन सी दिक्कत है भाई? ये चीज़ है। लेकिन इतनी जल्दी परिवर्तन होता नहीं मुद्रा में। फिर भी एक बात बहुत अच्छी है कि अर्थशास्त्र के पास मुद्रा का मापदंड है तो चाहे वो कितना भी अपरिष्कृत हो, चाहे कितना भी रफ हो, लेकिन है तो। अन्य सामाजिक विज्ञानों के पास तो ये भी नहीं है, इतिहास हो गया, राजनीति शास्त्र हो गया, इनके पास तो ये भी नहीं है, वो बेचारे क्या करें, ठीक है। तो इस प्रकार से अंतिम रूप से मैं यही कहना चाहूँगा कि अर्थशास्त्र एक विज्ञान है। अब देखिए, विज्ञान जो ना होने के पक्ष में तर्क दिए गए हैं ना अर्थशास्त्र के, वो निराधार हैं। कुछ तर्कों पर इनको लगभग खंडित किया जा सकता है। कैसे? यदि हम निम्न बातों पर ध्यान दें तो हम पाएंगे कि ऐसा नहीं होता है। सबसे पहला, अध्ययन विषय के स्वभाव में फ़र्क होना, यानी study of man, study of man economics में किया जाता है, और एटम्स का जो जड़ पदार्थ होते हैं उनका अध्ययन साइंस में किया जाता है। तो आदमी में क्या होता है, चेतना होती है, मैंने अभी आपको बताया।
चेतना होती है, फीलिंग्स होती हैं, ठीक है, चेंज हो जाने की भावना होती है, फीलिंग होती है, लेकिन जड़ पदार्थ में ऐसा नहीं होता है। इसीलिए जड़ पदार्थ में जितनी जैसे साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री वगैरह हो गए, ये जो भी देते हैं वो लगभग सही होता है, इसमें चेंज हो जाता है, तो इसलिए हम मानते हैं थोड़ा सा ये एक कारण है। दूसरा है प्रयोगशाला का ना होना, या संविधान नहीं होगा का की सुविधा ना होना, ठीक है, यानी लेस पॉसिबिलिटी ऑफ एक्सपेरिमेंट्स। अब मुझे बताइए, आपको एक प्रयोग करना है फिजिक्स का या फिर केमिस्ट्री का, आप एक छोटे से लैब में कर सकते हैं, दस बाई दस कमरे में भी कर सकते हैं। मुझे एक बात बताइए, अर्थशास्त्र में तो पूरा विश्व ही उसकी लाइब्रेरी है, सॉरी लैब है, आप समझ पा रहे हैं, पूरे विश्व का ही अध्ययन है अर्थशास्त्र, तो आप कैसे कर सकते हैं? ये भी कारण है, ये भी तर्क दिया जाता है। और अंत में जो तर्क ये बड़ा अच्छा है कि व्यक्ति समूह के व्यवहार का अध्ययन, यानी स्टडी ऑफ ह्यूमन बिहेवियर। इसका मतलब ये हुआ, अर्थशास्त्र बोलता है कि देखो भैया, प्रकृति विज्ञान, प्रकृति विज्ञान मतलब जैसे कि फिजिक्स केमिस्ट्री हो गया, कि आप लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा सच सच कह रहे हो ना, समझिए बात को। हम जब एक व्यक्ति का अध्ययन करते हैं तब तो हमें बदलाव मिलता है, जैसे कि कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी भी वस्तु की कीमत गिर गई है तो उसकी मांग बढ़ेगी, एक व्यक्ति पर अप्लाई नहीं होगा। लेकिन अगर हम पूरे मार्केट को स्टडी करते हैं तो हम पाएंगे अगर किसी भी चीज़ की किसी भी चीज़ की कीमत गिर गई है तो उसकी मांग बढ़ी ही होगी, ज़रूर बढ़ी होगी, ऐसा होता ही है, लगभग ऐसा होता है, एक दो सिचुएशंस को अगर छोड़ दे तो अन्य बातें समान रहने पर।
अगली वीडियो में हम बात करेंगे क्या अर्थशास्त्र एक वास्तविक विज्ञान है। उसके बाद वाली वीडियो में हम देखेंगे क्या अर्थशास्त्र एक आदर्श विज्ञान है, और उसके बाद हम कला पे बात करेंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।